हेलो दोस्तों, आज बेंगलोर की रेस है 2 जुलाई 2023। थोड़ा लेट वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ा सा ट्रैवलिंग की वजह से। लास्ट डे थोड़ा सा फिफ्टी फिफ्टी रहा, लेकिन रेस तो रेस है, अच्छा है। तो चलिए बात करते हैं, बहुत ज़्यादा लेट हो चुके हैं। कल के बेंगलोर की रेस की दो चीज़ें ध्यान रखना। कल एंटोनी राज इसके ऊपर नज़र रखे पूरा बैठ के जाना कि यार ये जो है कल मारेगा ही मारेगा, विन मारेगा, बहुत श्योर लग रहा है कि जिस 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 घोड़ों पे बैठा है वो घोड़े बनते ही बनते हैं। अब देखने वाली बात है कौन सी रेस में चलाता है, लेकिन चलाएगा ज़रूर, ये पता चल रहा है। और मैक्सिमम उस दिन की तरह भाव पे नज़र रखना, फेवरेट को ज़्यादा इग्नोर करो तो बेटर होगा। मोस्ट ऑफ फेवरेट कल नहीं दिख रहे हैं क्योंकि कार्ड ऐसा बना हुआ है। तो चलिए बात करते हैं कल के बेंगलोर की रेस की। First race the Tudor jet plate division two, बारह सौ मीटर की रेस है, horse rated twenty two forty five class four की, वन थर्टी को ये रेस है। नौ घोड़े हैं, दो ही घोड़ों में फाइट होना चाहिए, तीसरा घोड़ा इसमें घुसना भी नहीं चाहिए। एक है हॉर्स नंबर टू ग्रूविन, जो कि पी ड्राइवर। लास्ट कल ड्राइवर ने क्या चलाया यार, मतलब जगह ढूंढ रहा था टॉप डांसर को जिताने के लिए, क्या बकवास है ये घोड़ा। और हॉर्स नंबर सिक्स कंटाडर, जो कि एस एंटोनी राज। इन दोनों के अलावा तीसरा घोड़ा कोई आना भी नहीं चाहिए इनर में। इन दोनों में से एक, एक घोड़ा जीतना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। देखते हैं। देखो छः नंबर बहुत ही बाहर पकड़ा हुआ घोड़ा है। एक बार इसका जब अक्षय चला रहा था ये फिफ्टी नाइन रेस में इंग्लिश वे के सामने, ये घोड़े का उस दिन रन क्लियर नहीं था। सीज करेजियस के सामने ये थर्ड लगा हुआ है और फिर फेवरेट हुआ त्रिपिटका के सामने एंटोनी राज ही चला रहा था उस दिन, आठवां लगा, फिर फेवरेट हुआ, फिर साढ़े तीन रुपये में पांचवा लगा है। मतलब कहीं ना कहीं इस घोड़े पर बार बार पकड़ा हुआ है इसको। तो ये घोड़ा कल मेरे हिसाब से बोर्ड पे होना चाहिए वन टू थ्री में। देखो दो नंबर और छः नंबर अगर भाव ठीक से समझ में आ गया कि यार अगर दोनों मतलब दो नंबर हॉट फेवरेट नहीं खुला तो जोड़ी बना के भी खेल सकते हो, लेकिन इन्हीं दोनों के बीच में रेस होना चाहिए। और तीसरा घोड़ा कोई समझ में नहीं आ रहा इधर। मेरे हिसाब से दो नंबर को विन अगर भाव सही है, और छः नंबर को ईच वे जोड़ी बना के खेलो। ये छः नंबर कल जीत सकता है क्योंकि ये बहुत बार पकड़ा हुआ है और अच्छी फील्ड देखी हुई इसने। इसका चांसेस मुझे ज़्यादा लग रहा है, लेकिन दो नंबर का ट्रैक ना बहुत अच्छा जा रहा है। और ये ओनर एक बार, दो नंबर क्या होता है ना, ये ओनर जो है एक बार हारता है तो दोबारा नहीं हारता। इसका एक बार भाव लग गया, मतलब मैंने लास्ट टाइम इसको दिया था कि यार डेढ़ दो रुपये में होता है तो ये कंपनी जाती है, ये बहुत बिग बेटर कंपनी है, मतलब बहुत ज़्यादा खेलते हैं, तो दो नंबर भी जीतना चाहिए।
तो दो और छः के बीच में रेस होना चाहिए, आप भाव के अकॉर्डिंग खेलिए। अब बात करते हैं second race the little lover plate division two, बारह सौ मीटर की रेस है, maiden horse three year old only, दो बजे, ग्यारह घोड़े हैं, दो घोड़े पसंद हैं। एक है हॉर्स नंबर फाइव प्राणा, जो कि अक्षय कुमार, मतलब ट्रैक बहुत अच्छा जा रहा है, जीतना चाहिए। और एक घोड़ा आपको नज़र में रखने के लिए बोल रहा हूँ, हॉर्स नंबर एट न्याया, जो कि पीट रबर। इसकी जो पेडिग्री है ये श्योवाहन की बच्ची है, मतलब ये घोड़ा अगर ट्राई होगा ना तो ये फील्ड में इस, ये सबको छः सात लेंथों से मारेगा। 102 रेटिंग की घोड़ी थी वो, इसकी जो डैम है, तो बेंगलोर स्प्रिंटर्स कब जीती हुई उसकी माँ न्याया की। तो ये पेडिग्री वाइज बहुत ही सुपीरियर पेडिग्री है। अगर घोड़ा ट्रैक तो इतना इम्प्रेसिव नहीं है, मैं भी देख रहा हूँ, लेकिन ये घोड़ा अगर ट्राई होगा ना, क्योंकि कुछ घोड़े होते हैं इनसाइड ट्राई होते हैं कि ट्रैक तो नहीं दिखाते, लेकिन घोड़े में इतनी जान होती है कि बाहर निकलेगा तो पर उड़ा के मारेगा सबको। तो ये आठ नंबर पर ध्यान रखना है इसको, क्योंकि ये पेडिग्री वाइज बिल्कुल बनती है। और ये ट्राई होगा ना तो इस फील्ड में कोई आसपास भी नहीं भटकेगा इसके, इतनी ऊंची पेडिग्री की घोड़ी है। तो मुझे दोनों घोड़े पसंद है, लेकिन अभी ट्रैक जो जा रहा है अभी जो जीतना चाहिए, क्योंकि एक रन का बेनिफिट है और सेकंड फेवरेट भी था। Horse number five Prana, jockey Akshay Kumar for in place. मैं तो नज़र रखूँगा, आप भी नज़र रखना आठ नंबर पर। देखो पेडिग्री वाइज बिल्कुल बनती है। अगर घोड़ा इनसाइड ट्राई होगा ना, ट्रैक नहीं दिखा रहे हैं इसका क्लियरली पूरा, अगर शायद छुपा के रखे हों और ट्राई कर दें तो अलग बात होगी, लेकिन पेडिग्री वाइज अगर गेट से सही निकलेगा, ट्राई होगा, तो इसके आसपास भी नहीं भटकेगा कोई। तो horse number two, sorry race number two, horse number five Prana, jockey Akshay Kumar for in place. अब बात करते हैं third race the astronomic plate, fourteen hundred metre race है, horse riders forty to sixty five class three की, टू थर्टी को, आठ घोड़े हैं, सिंगल ही घोड़ा लेके चलते हैं। हॉर्स नंबर फोर अहरन, jockey Yash Naradu for in place. ये मेरा डे बेस्ट इचुए है, दो नंबर के साथ ही भागा हुआ है 162 रेस में। अभी 162 रेस में विन माई लव जीता हुआ है और अहरन सेकंड लगा है, लेकिन अभी वेट का एडवांटेज चार नंबर को फुल ऑन ज़्यादा है। अभी दो नंबर 58 किलो में था, सॉरी दो नंबर लास्ट टाइम उस रेस में 58 किलो में था। अभी अलाउंस है लेकिन फिर भी ये पेनल्टी ही होगी अभी, ओके। और चार नंबर 60 किलो में था, 60.5, अभी इसका वेट है 44, मतलब साढ़े छः किलो का डिफरेंस है, हो गया, इसमें तीन किलो का डिफरेंस है। और अभी ब्लैंकर ऑन कर रहे हैं। लास्ट टाइम ये माइटी जू के साथ दो नंबर रेस में माइटी जू के साथ सेकंड लगा, फिर लास्ट टाइम फेवरेट था एक्वामेटिक ने इसको बीट कर दिया। अभी पूरा वेट चेंज हो गया है और अभी यश नारुड वैगन बैठा है और एक्वामे सॉरी ब्लिंकर्स ऑन कर रहे हैं। तो कल ये घोड़ा वन टू थ्री से बाहर नहीं होना चाहिए। अगर फेवरेट नहीं खुलता तो ईचे मारो इसको, और अगर प्लेस मिलता है, अगर विन ना समझ में आए तो इसको प्लेस गुड करके खेलो। घोड़ा वन टू थ्री से बाहर नहीं जाने चाहिए। ये पूरे दिन का डे बेस्ट घोड़ा है। Race number three horse number four Ahren, जो कि यश टरडो फॉर विन प्लेस। अब बात करते हैं fourth race the little lover plate division one, बारह सौ मीटर की रेस है। Horse setter sorry three year old only, तीन बजे, ग्यारह घोड़े हैं। यहाँ पर मेरी चॉइस है हॉर्स नंबर सिक्स रिकार्डो, जो कि S Antony Raj for in place. यार घोड़ा कल जीतना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। देखो ये सिंथेसिस को मिलियन में थर्ड लगा हुआ है। लास्ट टाइम भी बहुत बैटिंग हुई थी, लेकिन राइडर का कुछ इश्यू लगा सबको कि यार ये टडा गोशिया ने कुछ अच्छा रन नहीं दिया, क्योंकि उसके बाद जितने सारे उसके घोड़े थे सब जीत रहे हैं, तो ये कोई कंसर्न हुई थी। तो ये घोड़ा भी कल जीतना चाहिए। लास्ट टाइम इंक्वायरी ओपन हुई थी, एंटोनी राज बिल्कुल बनता है कल ये घोड़ा। और दूसरा घोड़ा जो पसंद हॉर्स नंबर नाइन प्रोफेसी, जो कि पी एच चौहान, इन्हीं दोनों के बीच में रेस होना चाहिए कार्ड के हिसाब से, लेकिन मेडन रेस है, थोड़ा सा संभल कर। अब बात करते हैं fifth race the elder plate, बारह सौ मीटर की रेस है। Horse rated forty to sixty five class three की, थ्री थर्टी को नौ घोड़े हैं। यहाँ पर मेरी चॉइस है हॉर्स नंबर फोर एरिदानी, जो कि C Umesh for in place. Last time impressive win था, माइटी जू को बीट किया था और माइटी जू भी क्लास थ्री जीत चुका है, तो इसका चांसेस बहुत ज़्यादा हो चुका है। तो अभी देखो इसको क्या करता है। और एक घोड़े पर नज़र रखना, ये अद्भुत horse number nine gate practice का अलग ही लेवल का है और ये पूरा पचास किलो में जा रहा है। हैदराबाद का घोड़ा है, देखो रेस में कुछ भी हो सकती है, क्योंकि पचास किलो में घोड़े उड़ जाते हैं, पूरा फ्लाई करते हैं। तो इस घोड़े पर नज़र रखना, क्योंकि पचास किलो में घोड़ा पूरा हल्का होकर उड़ जाएगा सीधा, अगर ट्राई अन इनसाइड ट्राई होगा तो।
ट्रैक भी बहुत मतलब गेट प्रैक्टिस का बहुत अच्छा है, तो ध्यान में रखना इसको, कुछ भी कर सकता है, क्योंकि रेस है ना, हम कुछ अलग निकालते हैं, रेस कुछ अलग ही हो जाती है। देखो कल लास्ट रेस में एक नंबर ही दे मारा उसको, टॉप डांसर जगह ढूंढ रहा ढूंढ रहा था। तो दोनों घोड़े पसंद है मुझे। Race number five horse number four Eridani, जो कि शिवमेश फॉर इन प्लेस, और नज़र रख के बनाए रखना। हॉर्स नंबर नाइन अद्भुत, ये घोड़ा पचास किलो में कुछ भी कर सकता है। अब बात करते हैं सिक्स रेस, सॉरी ये अफरोज खान थर्टी एट किलो का है, मिस्टेक। अब बात करते हैं six race the Karnataka sub area cup fourteen hundred metre race है, horse set sixty two eighty five class two की चार बजे। यहाँ पर सात घोड़े हैं। एक चीज़ मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, जब भी सात घोड़े हों फेवरेट कभी हाथ मत लगाना। मेरे एक्सपीरियंस ये बताती है कि मैंने जितना रेस खेला है, सात घोड़े या छः घोड़े हों तब हमेशा ऐसा घोड़ा ढूंढना जो आ जाए। मैं हमेशा ये चीज़ें क्लियर करता हूँ कि देखो आप पूरा हिस्ट्री निकाल के देखो, सारी सेंटर के देख लो, जहाँ पर छः सात पाँच घोड़े हों वहाँ देखना भाव में घोड़ा जीतता है। आप पूरा हिस्ट्री चेक कर लो, ओनली टू परसेंट चांसेस होते फेवरेट को जीतने के लिए, नाइन्टी एट परसेंट भाव में आते हैं। कल मेरे को वही चीज़ हमेशा ध्यान में रखता हूँ और वो प्राइड एंजल नहीं बनता था। देखो कल मुझे योकान भी नहीं पसंद, बेलाटर थोड़ा सा समझ में आ रहा है लेकिन अभी के लिए तो नहीं पसंद, देखते हैं भाव क्या होता है। दो नंबर योकान नहीं पसंद, देखो इसको लास्ट टाइम ये फोर्टीन हंड्रेड मीटर में गया था, अभी इसके ऊपर डेढ़ किलो की पेनल्टी है। ड्राइवर बैठा है, बस ट्रैक ही अच्छा जा रहा है, ट्रैक के हिसाब से रेस नहीं होने वाली है। और ये घोड़ा मुझे नहीं पसंद आया, हो गया। प्राइड एंजल के पीछे बेंगलोर मुंबई में थर्ड लगा था और प्राइड एंजल का हारा हुआ है, तो मुझे दो नंबर नहीं पसंद है। पंजाब पाँच नंबर नहीं पसंद। छः नंबर देखो बहुत लोग बोल रहे हैं कि छः नंबर कल जीत सकता है, या जीत तो सकता है, लेकिन मुझे नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि मेरा एक कैलकुलेशन है, मैं जब भी एक घोड़ा भाव में जीत जाता है ना दोबारा उसको कंसिडर नहीं करता। और इसके ऊपर एक तो पेनल्टी भी है, घोड़ा बहुत अच्छा है नो डाउट, ट्रैक भी बहुत अच्छा जा रहा है, जीत भी सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि छः नंबर कल बनता है आर्टेमिस इग्निशिया। सीज करीजिस को भी मारा है और सीज करीजिस आज तो अपर क्लास भाग रहा है, तो बनता तो है, लेकिन देखेंगे इसको क्या भाव खुलता है, लेकिन थोड़ा सा मुझे कंसर्न है। देखो चार नंबर दो नंबर के साथ ही भागा हुआ है एंडोरा, 52 रेस में दो नंबर सेकंड लगा है और 52 रेस में एंडोरा थर्ड लगा है।
तो इसको अभी अलाउंस का बेनिफिट है, इनायत को बिठाया तीन किलो का, ये सेम वेट में जा रहा है 56.5, अभी तीन किलो कम हो गया 53.5 जा रहा है। लेकिन यूकान का था जो 58.58 में गया था, अभी डेढ़ किलो की पेनल्टी हो गई, 59.5 में जा रहा है। तो एडवांटेज अभी चार को है, लेकिन मुझे जो पसंद है हॉर्स नंबर थ्री पेओ, जो कि Asia Amit for win place. देखो हमेशा मैं अपसेट निकालता हूँ, मैं अपसेट ही कंसिडर करूँगा इसमें। फेवरेट ये सब घोड़े जीतने चले जाएं। देखो लास्ट टाइम भी मुझे पेओ पसंद था, लेकिन उस दिन मुझे लगा यार बस रन दिया है, एक बार रन दिया है, क्योंकि आज देखो रेजेंसी स्माइल यहाँ पर प्लेस आई है। तो मेरे हिस-, मेरे हैंडीकैपिंग में तीन और चार के बीच में रेस होनी चाहिए, और मेरे, मुझे जो लगता है तीन नंबर प्लेस आना चाहिए भाव में, या तो पूरा अपसेट कर देगा रेस को। इस मुझे लगा कि लास्ट टाइम, लास्ट टाइम बस एक रन ही दिया है, ये एक सजेस्टिव रन दिया है, ये घोड़ा कल रेस को बैंड बजा सकता है भाव में। तो मेरे हैंडीकैपिंग में तीन और चार के रेस में होना चाहिए। देखो कौन सा सही लगता है आपको। अब बात करते हैं seventh race, the chief minister's cup grade three, बारह सौ मीटर की रेस है, फोर थर्टी को हॉर्स टर्म रेसेस है, दस घोड़े हैं। ये दस नंबर ही पसंद है, एजेंसी ब्यूटीफुल लास्ट टाइम पकड़ा हुआ था। देखो कूल राइडर तो नहीं बनता, बहुत लोग मुझे बोल चुके हैं कूल राइडर कूल राइडर, मेरे सारे दोस्त बोल चुके हैं। देखो कूल राइडर नहीं समझ में आएगा, क्योंकि कूल राइडर ने ही एजेंसी ब्यूटीफुल को मारा हुआ है 94 रेस में। हो गया। अभी वेट चेंज है हैंडीकैपिंग के हिसाब से, क्योंकि घोड़े के ऊपर वजन का फर्क तो पड़ेगा ना अभी, चाहे कितना ही परफॉर्म कर ले। तो अभी दस नंबर ही जीतना चाहिए, एस सकलैन का घोड़ा आराम से जीतना चाहिए, कोई इश्यू नहीं, लास्ट टर्न को इग्नोर करो। और एक घोड़े पर नज़र रखना, ये दो नंबर नॉटी डांसर, ये प्लेस आ सकता है। देखो ये 113 रेस में जहां एग्नोस्टिक जीता था, उसी रेस में इंटरफेरेंस होके थर्ड हुआ है, तो कल इसका प्लेस का चांसेस हो सकता है, मे बी फील्ड को अपसेट कर सकता है। तो दो घोड़े पसंद है, horse number ten agency beautiful jockey है शकलन फॉर इन प्लेस, और horse number two naughty dancer for place. अब बात करते हैं eighth race, last race, the to do jet plate division one, बारह सौ मीटर की रेस है, horse at twenty two forty five, class four की पाँच बजे। दस घोड़े हैं, सिंगली घोड़ा पसंद है। हॉर्स नंबर फाइव शियोल jockey Y Srinath for in place. देखो एलसीडी सिनर्जी के साथ भागा, भाग के सेकंड लगा है घोड़ा 28 रेस में। लास्ट रन इग्नोर करो। 28 रेस में division one four year old and over उसी क्लास जो है, तो उसी रेस में घोड़ा एल सी एनर्जी के सामने सेकंड लगा है। आज एल सी एनर्जी देखा कि बहुत ही क्लोज मार्जिन से हारा। ये घोड़ा कल बोर्ड में होना चाहिए वन टू थ्री में, प्लेस मिले तो प्लेस ही किलो। देखो मेरा जो दिन का बेस्ट है ना वो आहरन है। मैं आहरन को कंसिडर करूंगा आपको पूरे दिन का बेस्ट खेलने के लिए। Each way third race horse number four आहरन, ये घोड़ा कल वन टू थ्री से बाहर नहीं जाएगा। और ये एरिदानी, ये दो घोड़े मुझे डे बेस्ट है, ये दोनों घोड़े बोर्ड पे होना चाहिए वन टू थ्री में। अगर प्लेस मिलता है तो प्लेस खेल के भी आप क्लोज कर सकते हो। थोड़ा सा ध्यान से खेलो, प्लेस पर कंसिडर, और थोड़ा सा भाव को देखो, फेवरेट पर ज़्यादा हाथ मत चलाना। तो आई होप आपका दिन कल अच्छा जाए। और ये हाँ, ये अहरन के पीछे क्लेवरेंस भागा था, थर्ड लगा था अहरन के साथ, तो अभी अहरन को पूरा hundred and one percent chance बन चुका है, तो ध्यान रखना। तो आई होप आपका कल का दिन अच्छा जाए, थोड़ा सा सेफ खेलें और कल भाव को देखें। तो आज के लिए इतना ही। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बताएं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट मैसूर में। आज के लिए इतना ही, बाय।